नमस्कार, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the learning platform जहां पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे NCERT solutions for class 9। Topic हमारा है socialism in Europe and the Russian revolution, question number 4 to 6। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 हमारा है make two list, one with the main events and effects of the February Revolution and the other with the main events and effects of the October Revolution. Write a paragraph on who was involved in each, who were the leaders and what was the impact of each on Soviet history. ठीक है, तो यहाँ पर क्या करना है आपको, अक्टूबर और फरवरी, फरवरी और अक्टूबर रेवोल्यूशन के बारे में लिखना है, उन इवेंट्स के बारे में और इफेक्ट्स के बारे में कि क्या हुआ था और उसके बाद क्या इफेक्ट उसका पड़ा, दोनों के बारे में लिखना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फरवरी के बारे में लिखेंगे। ठीक है, फरवरी रेवोल्यूशन के बारे में पहले लिखेंगे कि क्या हुआ था, उसके बाद हम लोग उस, उसका जो इफेक्ट आया वो लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स पे मैं बात करूंगी, आप लोग उसको सही तरीके से लिख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं events of the February revolution, इसके बारे में। ठीक है, इन 1917 फेब फूड शॉर्टेज, स्टार्टिंग कहाँ से होती है कि ठंडियों का टाइम था, टाइम था 1917 फेब का। ठीक है, उस समय में क्या हुआ, ठंडियों का टाइम था, फूड शॉर्टेज हो गई। कहाँ पर? पेट्रोग्रैड जो कि कैपिटल थी वहां पर, और जो लोग बसे थे वहां पर, लोग जिस तरीके से बसे थे, रहते थे, तो, अ, राइट साइड में कौन रहता था, कोस्टल एरियाज के राइट, राइट साइड में रहते थे जो लेबर्स थे और फैक्ट्रीज थी, ये सारे राइट साइड में थे। फैक्ट्रीज और लेबर्स के रहने की जो जगह थी वो राइट साइड में थी, और अदर साइड में बड़ी बिल्डिंग्स जो थी वो थी, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स थी, ड्यूमा की जो बैठकें हो, होती थी वो थी, अ, पुलिस क्वार्टर्स जो थे वो वहाँ पर थे। तो राइट, लेफ्ट साइड में मतलब सारे अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छे और बड़े लोग जो थे वो रहते थे, उनके सेंटर्स थे, और लेफ्ट साइड में फैक्ट्रीज और जो फैक्ट्री वर्कर्स थे वो थे। तो कमी कहाँ पर हुई? कमी जो, अ, राइट साइड वाले लोग थे, यानी कि वर्कर्स और फैक्ट्री, हाँ, फैक्ट्री वर्कर्स वगैरह जो थे, उस साइड पर फूड शॉर्टेज हुई। ठीक है, इतना समझ में आ गया कि मान लीजिए ये दो साइड है, दो साइड में लोग बसे हैं। अब ये मान लीजिए ये हमारा, हम राइट मान ले रहे हैं, तो राइट साइड पे फैक्ट्री वर्कर्स जो थे वो थे और फैक्ट्रीज थी। ठीक है, फैक्ट्री वर्कर्स के क्वार्टर और फैक्ट्रीज थी। अदर साइड पे पुलिस सेंटर, अ, महल और उसके अलावा गवर्नमेंट बिल्डिंग और ड्यूमा की जहाँ पर बैठक होती थी वो वो सारे सेंटर्स इस साइड पे थे, लेफ्ट साइड पे, ठीक है। लेफ्ट साइड पे ये लोग थे, राइट साइड पे वर्कर्स और फैक्ट्रीज थी, ठीक है, सॉरी ये लेफ्ट पे। तो इस तरीके से लोग बसे हुए थे। अब क्या हुआ कि इधर की तरफ फरवरी में क्या हुआ, फूड शॉर्टेज हो गई, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी, बर्फबारी वगैरह हो रही थी, यहाँ पर फूड शॉर्टेज हो गई। लोग के, लोगों के अंदर गुस्सा आया कि उधर के लोग तो रह रहे हैं बट इधर जो है जो वर्कर्स वगैरह हैं उन्हें दिक्कत हो रही है। तो क्या हुआ कि इन्होंने इसी के लिए स्ट्राइक कर दी, ठीक है। सबसे पहले एक फैक्ट्री के वर्कर्स ने स्ट्राइक की, उन्होंने लॉकआउट कर दिया। एक फैक्ट्री के वर्कर्स ने क्या किया, डिक्लेयर कर दिया लॉकआउट। उन्हें देखकर बाकी 50 फैक्ट्रीज के वर्कर्स ने क्या कर दिया, लॉकआउट कर दिया। Strike by 50 factories labour. तो उन्होंने क्या किया, 50 फैक्ट्रीज के जो लेबर्स थे उन्होंने स्ट्राइक कर दी। सबसे पहले एक फैक्ट्री के वर्कर ने क्या किया, वर्कर्स ने क्या किया कि उन्होंने लॉकआउट कर दिया। अदर 50 फैक्ट्रीज के जो लेबर्स थे उन्होंने क्या किया, स्ट्राइक कर दी। अब इतनी बड़ी संख्या में जब लोगों की स्ट्राइक हो गई, मतलब इन्होंने स्ट्राइक कर दी, तो फिर क्या होगा, लोगों को समझ में आएगा ही कि विरोध जो है वो बहुत तगड़ा है, बहुत ज़्यादा लोग इसमें शामिल हो गए, बहुत सारी लेडीज भी इसमें शामिल हो गई। ये विरोध जो था वो काफ़ी बढ़ने लगा, जिससे जो गवर्नमेंट थी, मतलब कि जार, जार ने क्या किया, आदेश दे दिया कर्फ्यू का। कर्फ्यू लग गया। अब कर्फ्यू आपको समझ में आ रहा होगा, कर्फ्यू लग गया तो क्या हुआ, भीड़ को हटा दिया जाएगा, भीड़ इधर उधर बिखर गई। लेकिन 24, 25 फरवरी यहाँ से स्टार्ट हो रहा था, 24, 25 फरवरी तक क्या हुआ कि भी वो लोग फिर से धीरे धीरे इकट्ठा होने लगे और गवर्नमेंट की तरफ से आदेश दिया गया, जो कैवलरी मैन उनके थे उन्हें आदेश दिया कि इन पर नज़र रखी जाए। ठीक, अभी तक क्या हो रहा था कि स्ट्राइक हुई है, लेकिन इस टाइम तक कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो इनके साथ नहीं आई। इसके बाद क्या होता है, 25 फरवरी को ड्यूमा को भंग कर दिया जाता है। ड्यूमा जिसके बारे में हमने पहले बात की है, 25 फरवरी को ड्यूमा को भंग कर दिया गया। ठीक, अब क्या है, यहाँ देखिए पॉइंट बाय पॉइंट चीजें चल रही हैं। पहले क्या हुआ कि लॉकआउट हुआ, लोग नाराज हुए, फूड शॉर्टेज हुई, लॉकआउट हुआ, लॉकआउट के बाद उन्होंने स्ट्राइक कर दी फैक्ट्री वर्कर्स ने, फिर भीड़ को कंट्रोल करने के लिए कहा गया, कर्फ्यू लगा दिया गया और आगे फिर क्या होता है, ड्यूमा को भंग कर दिया गया। अब जब ड्यूमा को डिसमिस कर दिया गया, ड्यूमा के डिसमिस होने से जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उनमें नाराजगी आई। फिर आगे क्या किया गया कि ये जो विरोध था वर्कर्स का तो वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया, जिसे कंट्रोल करने के लिए जार ने आदेश दिया किसे, जो उनके कैवलरी मैन थे, कैवलरी मैन को आदेश दिया उन पर गोली चलाने के लिए, और उन्होंने मना कर दिया गोली चलाने से, और बल्कि अपने ही किसी अफसर पर उन्होंने गोली चला दी। किसी एक रेजिमेंट के आ, किसी सिपाही ने क्या किया कि गोली चला दी अपने ही अफसर के ऊपर। इससे भीड़ क्या हुआ और बिखर गई। और इसके बाद बाकी तीन रेजिमेंट, एक रेजिमेंट का कोई सैनिक था जिसने अफसर के ऊपर गोली चलाई, क्योंकि उन सभी को क्या लग रहा था, कहीं ना कहीं से ये लग रहा था ना कि ये चीजें गलत हो रही हैं, तो वो उन्हीं वर्कर का साथ देना चाह रहे थे। तो बाकी तीन रेजिमेंट के लोग भी क्या थे, वर्कर के साथ आ गए और ये तीन रेजिमेंट के लोग और पहली रेजिमेंट जो थी वो और प्लस ये जो स्ट्राइक वाले वर्कर्स थे, ये सभी इकट्ठा होके इन्होंने एक बैठक की। कहाँ पर, जहाँ पर ड्यूमा की मीटिंग हुआ करती थी, वहाँ पर उन्होंने बैठक की और यहाँ तक हम लोग बात कर लिए, सस्पेंड हो गया। फिर उसके बाद स्लोगन्स वगैरह लेके लोग विरोध कर रहे थे और उसके बाद क्या हुआ, वहाँ पर उन्होंने बैठक की, ड्यूमा ड्यूमा जहाँ की बैठक जहाँ हुआ करती थी वहाँ पर जो वर्कर्स थे और फैक्ट्री वर्कर्स थे और रेजिमेंट के जो सैनिक थे, उन लोगों ने मिलकर क्या किया, सोवियत का गठन किया। ठीक है, वहां पर सोवियत का उन्होंने गठन किया। उसके बाद सेकेंड मार्च को सोवियत, इनकी शक्ति जो थी, इनकी पावर जो थी वो बढ़ने लगी। तो इसके बाद क्या हुआ, रिप्रेजेंटेटिव जो मंडल था वो जार के पास गया और आर्मी कमांडर जो थे वो जार के पास गए, उन्होंने जार से गद्दी छोड़ने के लिए कहा। ठीक है, तो सेकेंड मार्च को जार ने क्या किया, गद्दी छोड़ दी। इस तरह क्या है, वन बाय वन चीजें चल रही हैं। ठीक है, विरोध हुआ, लोग आए स्लोगन लेके और विरोध किए, रेजिमेंट के लोग उनके साथ जुड़ गए। फिर आगे रिप्रेजेंटेटिव डेलीगेशन जो था वो जार के पास गया, उसने गद्दी छोड़ने का, जार ने वहां से गद्दी छोड़ दी, मतलब उन, उसने सत्ता अपनी छोड़ दी। उसके बाद क्या हुआ, प्रोविजनल गवर्नमेंट का गठन हुआ, इंटरिम गवर्नमेंट का गठन हुआ, जिसमें जिसमें जो यहाँ सोवियत का गठन किया गया था, यहाँ पर सोवियत बनी थी, सोवियत बनी गई बनी थी पेट्रोग्राड में, किसके द्वारा, जो सैनिक थे, रेजिमेंट के सैनिक थे वो और प्लस वर्कर्स, उनके द्वारा सोवियत का गठन हुआ था। तो ये सोवियत और प्लस ड्यूमा के कुछ लीडर्स, इन्होंने मिलकर इंटरिम गवर्नमेंट का इंटरिम गवर्नमेंट का इन्होंने गठन किया। ठीक है, वहां पर मतलब गवर्नमेंट बनाई गई। अब डिक्लेयर हो गया कि यहाँ से मोनार्की खत्म हो गई, अब आगे जो भी फैसले लिए जाएंगे वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के द्वारा लिए जाएंगे। तो इस तरह देखा कि इस तरह चीजें वन बाय वन चलती गई और यहाँ से जार को हटा दिया गया, मोनार्की जो थी वो खत्म हुई और यहाँ से कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के द्वारा आगे के फैसले जो है वो लिए जाने की घोषणा हुई। चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का नेक्स्ट हम क्वेश्चन का पार्ट। पहले हमने क्या देखा, पहले हमने देखा events of the February revolution हमने देखा। अब हम देखेंगे effect of the February revolution. ठीक है, जो इवेंट्स हुए, किन वजह से क्या चीजें हुई वो हमने देखा। अब हम देखेंगे कि उसका इफेक्ट क्या हुआ। ठीक है, इफेक्ट में देखेंगे सबसे पहले, after February the ban on holding public meeting and organisation was lifted. पहले क्या था, लोगों का ऑर्गेनाइजेशन बनाना, इकट्ठा होकर बातें करना, ये सारा बैन था जार के टाइम में। लेकिन अब क्या हुआ, अब ये सारे बैन जो थे इन चीज़ों पर से हटा लिए गए। लोग अपना ऑर्गेनाइजेशन बना सकते थे, जगह जगह इकट्ठे होकर बात कर सकते थे, ये सारी चीज़ों से अब लोगों को छूट मिल गई। ठीक, Soviets were created everywhere on the lines on the Petrograd Soviet. Petrograd Soviet बनी थी, आपने देखा था अभी पहले, तो उसी की तर्ज पर बहुत सारी सोवियट्स जो थी वो क्रिएट की जाने लगी। In April 1917 the Bolshevik leader Vladimir Lenin return to Russia from his exile. ठीक है, Bolshevik exile leader Vladimir Lenin जो थे वो अप्रैल में रशिया से आ गए। ठीक है, कहाँ गए? पेट्रोग्रेड आ गए। जो लेनिन थे वो इधर उधर अपना घूमते रहते थे, अलग-अलग जगहों से वो क्या करते थे, स्ट्रेटेजीज बनाते रहते थे। लोगों को लगा अब वो वहाँ गए, लेकिन वो दूसरी जगह के लिए स्ट्रेटेजीज बना रहे हैं, तो वो अपना इधर उधर घूमते घूमते स्ट्रेटेजीज जो थे वो बना रहे थे। उनकी स्ट्रेटेजीज का लोगों को पता नहीं लगता था। 1914 में जब वॉर स्टार्ट हुआ था तभी लेनिन ने कहा था वॉर को बंद करने के लिए। अब जब लेनिन वापस आ गए तो इन्होंने डिमांड रखी कि वॉर को बंद कर दिया जाए। पहली डिमांड थी वॉर बंद किया जाए। दूसरी डिमांड उनकी थी कि जो लैंड्स हैं उन्हें पीजेंट्स में बांट दिया जाए। थर्ड उनकी डिमांड थी कि जो बैंक वगैरह हैं उनका, उन्हें नेशनलाइज कर दिया जाए। ये तीन डिमांड उन्होंने रखा, जिसे कि लेनिन की थीसिस के नाम से जानते हैं, अप्रैल थीसिस, क्योंकि लेनिन जो थे वो अप्रैल में आए और उन्होंने इस टाइम में ये डिमांड रखी, जो उनकी तीन डिमांड थी, तो इसे अप्रैल थीसिस के नाम से जानते हैं। तो अप्रैल थीसिस किसकी थी या फिर आ, कब आई थी, तो ये चीज़ आपको याद रहेगा कि अप्रैल थीसिस किसकी थी, लेनिन की थी। ठीक है, तो उसमें आ, उनकी थीसिस में ये डिमांड रखी गई। जब लेनिन, जब लेनिन ने ये डिमांड रखी तो बोल्शेविक लीडर्स बहुत सारे थे, उन्हें ये चीज़ थोड़ी अटपटी लगी कि तुरंत ही चीज़ों को सोशलाइजेशन कर देना वो सही नहीं है, क्योंकि अभी सेकेंड मार्च को ज़ार ने गद्दी छोड़ी थी, उसके बाद इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी, अभी वन मंथ ही तो हुए थे, अप्रैल की बात है, तो लोगों को लगा इतने जल्दी चीज़ें नहीं चेंज हो जानी चाहिए। लेकिन उनकी ये सोच जो थी वो चेंज हो गई, क्योंकि मूवमेंट जो था वो और ज़्यादा तेज हो गया। अप्रैल मई तक मूवमेंट जो था वो तेज हो गया। जो फैक्ट्री वर्कर्स थे उनका विरोध काफ़ी बढ़ गया, जो, अम, जो पीजेंट्स थे उनका विरोध काफ़ी बढ़ गया। पीजेंट्स जो थे ये सब बातें सुनकर उन्होंने बहुत सारी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया। जुलाई टू सितंबर के बीच में पीजेंट्स ने बहुत सारी लैंड पर कब्जा कर लिया और जो, जो वर्कर्स थे उन वो अपने ओनर्स, फैक्ट्री ओनर्स के खिलाफ वो लोग भी अपनी आवाज़ उठाने लगे कि काम के घंटे जो वर्किंग आवर्स हैं वो फिक्स किए गए किए जाएं, हमारी सैलरी जो है वो सही से दी जाए। तो ये सारी चीज़ें क्या, ये सारे मूवमेंट्स हो रहे हैं। ऐसे में जो इंटरिम गवर्नमेंट थी उसे लगा वो कमज़ोर पड़ रही है, तो उसने क्या किया, इन्हें जो मूवमेंट्स कर रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, उन्हें कंट्रोल करने के लिए उन्होंने बोला कि इन्हें अरेस्ट भी किया जाए। कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे जो लीडर्स थे उन्हें अरेस्ट भी किया गया।
जो स्ट्राइक स्ट्राइक लीडर्स जो थे, स्ट्राइकर्स के जो लीडर्स थे उन्हें अरेस्ट भी किया गया और इसी चक्कर में बहुत सारे बोल्शेविक लीडर्स जो थे वो उन्हें इधर से उधर छुपना पड़ा। पहले तो वो इनका साथ दे रहे थे, लेकिन जब अरेस्ट किया जाने लगा तो वो इधर उधर छिपने लगे। फिर आगे हम क्या देखते हैं, the growing influence of the Bolshevik. Bolshevik का इन्फ्लुएंस क्या था, वो बढ़ रहा था और जो इंटरिम गवर्नमेंट थी उसका इन्फ्लुएंस कम हो रहा था। उसी से डर के गवर्नमेंट ने ये सारे आदेश दिए कि उन्हें कंट्रोल किया जाए, अरेस्ट किया जाए, ये सारी चीज़ें कही गई। Bolshevik represent by the government, government के द्वारा बोल्शेविक जो थे उन्हें भी रिप्रेजेंट किया गया, उनका भी दमन किया गया। और आगे हम देखते हैं कि इस आगे तक जो मूवमेंट था वो और ज़्यादा तेज हो गया। गवर्नमेंट कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट की चीज़ों से लोग और ज़्यादा नाराज़ हो रहे हैं, मूवमेंट और ज़्यादा तेज हो गया। जुलाई टू सितंबर में बहुत सारे किसानों ने बहुत सारी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया। तो ये हमने देखा कि फेब्रुअरी इवेंट जो था वो रेवोल्यूशन इवेंट जो था वो कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, फिर इवेंट का क्या इफेक्ट पड़ा। जो चीज़ें बैन थी वो हटा दी गई कि ऑर्गेनाइजेशन नहीं बन सकती, वो हटाया। लेनिन आ गए, लेनिन ने डिमांड रखी, डिमांड पे लोग जो थे वो और साथ में आए। बोल्शेविक लीडर्स जो पहले साथ नहीं थे वो भी साथ में आ गए उनकी इस डिमांड को मानते हुए। और गवर्नमेंट के द्वारा क्या किया गया, इन सबको कंट्रोल करने की कोशिश की गई। ठीक है, अब यहाँ पर रेवोल्यूशन तेज हो रहा है और गवर्नमेंट के द्वारा इन्हें दबाने की कोशिश हो रही है। अब आगे उसका भी कुछ परिणाम आएगा, ठीक है, उसका भी कुछ रिजल्ट आएगा। तो उसी का रिजल्ट फिर आगे हमें क्या दिखता है, अक्टूबर रेवोल्यूशन, जिसे हम आगे देखेंगे। चलिए बच्चों देखते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर फोर का नेक्स्ट पार्ट। पहले हमने क्या देखा, पहले हमने देखा फरवरी रेवोल्यूशन का इवेंट देखा और इफेक्ट देखा कि किस तरीके से घटनाएं जो थी रेवोल्यूशन की वो घटी, किस तरीके से चीज़ें हुई, फिर आगे उसका इफेक्ट क्या आया। अब हम देखेंगे वो सारी चीज़ें वहीं पर शांत नहीं हो गई। उसके बाद आता है अक्टूबर रेवोल्यूशन। सितंबर तक देखें कि लोगों में विद्रोह जो था वो चल रहा था, गवर्नमेंट एंड बोल्शेविक्स जो थे उनमें काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट्स थे। ठीक, अब आगे हम देखेंगे अक्टूबर रेवोल्यूशन इवेंट्स, फिर उसके बाद उस इफेक्ट। तो पहले बात करेंगे हम इवेंट्स की। The Bolshevik in the Bolsheviks in the army and factory Soviets gathered. तो क्या हुआ कि काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट्स जो थे वो बढ़ गए थे, गवर्नमेंट की पावर जो थी वो कम हो रही थी इन, और जो बोल्शेविक्स थे उनकी पावर बढ़ रही थी। ऐसे में लेनिन को क्या लगा, इसी दौरान लेनिन को लगा कि गवर्नमेंट जो है वो तानाशाही कर रही है, अपनी तानाशाही लोगों पे ना थोप दे, इसलिए इन्होंने क्या किया, लेनिन ने क्या किया, देखिए यहाँ पर आप देख भी रहे होंगे कि लेनिन जो है वो लोगों को संबोधित कर रहे हैं, लोगों को इकट्ठा करके अपन, अपनी बा, जो बातें हैं वो बता रहे हैं। ठीक है, बातें हो रही हैं। The Bolshevik in the army and factory Soviets gathered.
आर्मी एंड फैक्ट्री सोवियट्स, ठीक है, आर्मी एंड फैक्ट्री में जो आर्मी एंड फैक्ट्री सोवियट्स में जो बोल्शेविक्स थे वो सभी इकट्ठा हुए। लेनिन ने सबसे बातचीत की और फिर आगे की योजना पूरी बनाई, आगे की प्लानिंग पूरी हुई कि हम लोग क्या करेंगे कि अब हम लोग कब्जे में ले लेंगे, ठीक है। वहाँ पर बातचीत हुई, जो सोवियट्स थे, बोल्शेविक्स थे, उन सभी के साथ में बातचीत हुई कि अब ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम लोग पावर जो है सारी वो हम अपने कब्जे में ले लेंगे। तो जो सोवियट्स थे, जो बोल्शेविक थे, वो सभी लेनिन की बात से रेडी हो गए कि हाँ हम लोग ऐसा करेंगे। बातचीत हो गई। अब ये ऐसा तो है नहीं कि जाएंगे गवर्नमेंट के पास और सत्ता मांगेंगे, सत्ता उनको मिल जाएगी, ऐसा नहीं है कि वो गए और उन्होंने पावर छीन ली या फिर पावर मांगी और मिल। उसके लिए क्या होगा, प्लानिंग होगी, विद्रोह होगा, विद्रोह में जो आगे बढ़ेगा उसी के पास पावर आएगी। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर प्लानिंग हो गई, लेकिन डेट तब तक नहीं फिक्स हुई कि किस डेट को जाकर, किस डेट से रेबल जो है वो स्टार्ट करना है। और अचानक से 24 अक्टूबर को हमने देखा, सितंबर तक क्या था, लड़ाइयाँ चल रही थी। 24 अक्टूबर को क्या हुआ, उसके पहले मीटिंग्स हुई, 24 अक्टूबर को विद्रोह जो था वो स्टार्ट हो गया। इसी दौरान जो प्राइम मिनिस्टर केरेंस्की थे उन्हें लगा कि इस विद्रोह को दबाना होगा, इसके लिए वो सेना इकट्ठा करने दूसरी जगह पर चले गए कि दूसरी जगहों से वो सेना जो है वो इकट्ठा करें, क्योंकि उन्हें पता है कि विद्रोह जो है वो अब तेजी से बढ़ेगा और बोल्शेविक्स की पावर वैसे ही बढ़ रही थी, तो इसलिए वो चले गए। अब उनके जो कुछ आर्मी वाले थे उन्होंने क्या किया, पता है कि बोल्शेविक ये काम कर रहे हैं, करवा रहे हैं, विद्रोह जो है वो बोल्शेविक्स करवा रहे हैं, तो उन्होंने बोल्शेविक्स के जो ऑफिसेस थे, newspaper office, telegraph office, telephone office, उस पर उन्होंने क्या किया, कब्जा करवा दिया, ठीक है, उसे उन्होंने कंट्रोल में लेने को बोल दिया। तो आर्मी गई, उन्होंने उन, उन ऑफिसेस को कंट्रोल में ले लिया। अब बोल्शेविक्स जब देख रहे हैं कि गवर्नमेंट ने क्या किया, उनके ऑफिसेस पर कंट्रोल किया है, उन, उसे अपने कब्जे में ले लिया है, तो बोल्शेविक वैसे ही पावरफुल हो रहे थे, तो वो शांति से तो बैठेंगे नहीं। उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी गवर्नमेंट जो प्रॉपर्टीज थी उस पर कब्जा कर लिया, वो भी गए विंटर पैलेस पर, उन्होंने अपने वर्शिप के द्वारा क्या किया, अपने युद्धपोतों के द्वारा बमबारी शुरू करवा दी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि पहले क्या हुआ, बोल्शेविक जो थे वो इकट्ठा हुए लेनिन के साथ, बातचीत हुई, विद्रोह हुआ, the formation of a military revolution from the side of the Soviet, Soviets की तरफ से मिलिट्री फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद start of rebellion, rebel, rebel जो था वो स्टार्ट हो गया, दोनों की तरफ से कार्रवाई की गई कि वो उनकी चीज़ों पर कब्जा कर लिया, उन्होंने उनकी चीज़ों पर कब्जा कर लिया। अटैक बाय वर्शिप, तो बोल्शेविक्स के द्वारा जो युद्धपोत थे, वर्शिप्स थे, उनके द्वारा अटैक किया गया गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज पर और जो विंटर पैलेस था उस पर अटैक किया गया। इस अटैक में काफ़ी नुकसान भी हुआ और इसी दौरान क्या हुआ, जो गवर्नमेंट के बहुत सारे लीडर्स थे, क्योंकि अब उन्हें अपनी हार दिखाई देने लगी। अब गवर्नमेंट के जो लीडर्स थे उन्होंने सरेंडर कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं था कि बस उन कुछ लीडर्स ने सरेंडर कर दिया और फिर सत्ता हाथ में आ गई, नहीं, आगे दोनों तरफ से काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ जो थी वो चलती रही, बमबारी चलती रही। और उसके बाद हम देखते हैं All Russian Soviet Congress meeting in Petrograd. Petrograd में ऑल रशियन कांग्रेस की के साथ मीटिंग हुई, जिसमें कि लोगों ने बोल्शेविकों के द्वारा करी गई कार्रवाई को सही ठहराया और फिर बोल्शेविकों को बोल दिया गया कि हाँ अब आप अपने हाथ में सत्ता ले सकते हैं। तो अब पहले क्या था, ये चीज़ें इसी के लिए शुरू हुई थी। अब बोल्शेविकों को कांग्रेस, जो ऑल रशियन सोवियत कांग्रेस थी उसकी तरफ से भी मंजूरी मिल गई कि सत्ता अब अपने हाथ में ले सकते हैं वो। तो हम देखते हैं दिसंबर तक क्या होता है, जो बोल्शेविक्स थे उनके हाथ में पेट्रो मॉस्को पेट्रोग्रेड एरिया जो था पूरा वो उनके हाथ में आ गया, मतलब सत्ता जो थी वो अब उनके हाथ में आ गई। चलिए बच्चों अब हम देखते हैं effect of the October revolution. अभी हमने क्या देखा था, अभी हमने देखा था event of the October revolution, ठीक है, कि अक्टूबर रेवोल्यूशन जो है वो किस तरह से हुआ। अब जो अक्टूबर रेवोल्यूशन हुआ उसका क्या इफेक्ट होगा आगे हमें वो देखना है, क्योंकि रेवोल्यूशन हुआ, जो बोल्शेविक्स थे उनके हाथ में सत्ता आ गई, बोल्शेविक्स के हाथ में सत्ता आ गई। तो अब जो बोल्शेविक्स ने वादे किए थे या डिमांड की थी अब वो आगे उन चीज़ों को पूरा करेंगे, ठीक है। तो अब हम देखते हैं जिसे हमने देखा था लेनिन की अप्रैल थीसिस, जिसमें कि लेनिन ने डिमांड की थी कि प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ जो हैं जैसे कि बैंक वगैरह हैं उन्हें नेशनलाइज्ड कर दिया जाए, कुछ सोशल प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो कुछ लोगों की प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ जो हैं उसका सोशलाइजेशन हो जाए, वो लोगों में बांट दी जाए, ठीक है। उसके अलावा उन्होंने अपनी पार्टी के नाम को भी चेंज करने की बातें की थी। तो जो जो चीज़ें उन्होंने की थी अब वो उन चीज़ों को पूरा करते हुए दिखेंगे, क्योंकि पावर जो है वो बोल्शेविक्स के हाथ में आ गई। तो नेशनलाइजेशन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ जैसे बैंक वगैरह थे, थे जिसके लिए डिमांड हुई थी, तो उसका उन्होंने नेशनलाइजेशन कर दिया, ठीक। सोशलाइजेशन ऑफ प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज का सोशलाइजेशन कर दिया, जैसे कि उन्होंने बोला था कि जो लैंड है वो पीजेंट्स को दे दी जाए, तो लैंड जो थी वो पीजेंट्स में बांट दी गई। इसके अलावा जो लोगों के घर थे, बहुत जिनके पास बहुत बड़े-बड़े घर हैं, तो जितने लोग हैं, जितने मेंबर्स हैं, उनके रहने के हिसाब से उस घर का पोर्शन दे के बाकी पोर्शन वो दूसरों को दे दिया गया कि वो दूसरे लोग भी उसमें रह सके, दूसरों को भी जगह मिल सके। तो इस तरह लोगों की जो प्रॉपर्टीज थी उसका सोशलाइजेशन होने लगा कि ज़मीन जो थी, लैंड जो थी वो पीजेंट्स में बांट दी गई, घर जो था तो रहने लायक पोर्शन दे के जिसका घर है उसे, और बाकी पोर्शन में दूसरों को रहने की व्यवस्था कर दी गई।
Ban of the use of the title, लोग अपने टाइटल, अपने नाम के आगे जो टाइटल्स यूज़ करते थे उसे बैन कर दिया गया क्योंकि ये लोगों में फ़र्क को शो करता था, तो उसे उन्होंने बैन कर दिया। इसके अलावा उन्होंने अपनी पार्टी का नाम भी चेंज करने की बात की थी, तो उसे भी उन्होंने चेंज कर दिया, बोल्शेविक से उसे कम्युनिस्ट पार्टी का नाम दे दिया गया। फिर आगे उन्होंने क्या किया, यूनिफॉर्म भी चेंज कर दी, क्योंकि अब क्या था, बोल्शेविक्स के द्वारा बहुत सारे बदलाव किए जा रहे थे। अब ये बदलाव जो थे वो शो भी होने चाहिए कि हाँ ये बदलाव हुए हैं, तो उसे शो करने के लिए क्या किया उन्होंने, यूनिफॉर्म जो थी वो भी चेंज कर दी लोगों की, कि पता चले कि हाँ बदलाव हुए हैं, तो यूनिफॉर्म वो बदलाव जो थे वो चेंजेस जो थे वो दिखेंगे। तो इस तरह से उन्होंने जो सोवियत कैप जो थी, आ, मतलब उन्होंने कैप भी जो लोगों के लिए निर्धारित कर दी कि इस तरह की कैप जो है आर्मी वाले लोग पहनेंगे, तो उससे क्या है चेंजेस दिखेंगे, तो उस तरह कैप का उन्होंने यूनिफॉर्म जो थी वो चेंज कर दी गई। फिर बोल्शेविक कंडक्ट इलेक्शन, अब ये सारी चीज़ें हो रही थी। अब बोल्शेविक्स को लगा कि ठीक है अब हम सत्ता में आ गए, लोगों ने हमारा साथ दिया और सोवियत कांग्रेस जो थी उन्होंने साथ दिया और जो सोवियट्स हैं वो पेट्रोग्रेड सोवियट्स हैं उन्होंने साथ दिया, तो अब सत्ता जब हमारे हाथ में है तो उन्होंने सोचा अब इलेक्शन कराया जाए। उन्होंने इलेक्शन करा दिए। इलेक्शन करा कराने के बाद क्या हुआ, मेजॉरिटी में उन्हें वोट नहीं मिले। इलेक्शन तो हो गया, उन्हें लगा था सत्ता उन, उनके हाथ में है और वोटिंग जो होगी वो उनके फेवर में होगी, लेकिन यहाँ पर वोटिंग जो थी वो उनके फेवर में नहीं, मेजॉरिटी उन्हें नहीं मिली। तो ऐसे में क्या हुआ कि लेकिन लेनिन ने बोल दिया कि हमें वोट नहीं मिला इस वजह से क्योंकि ये अचानक से असेंबली बनाई गई थी और उन्होंने जाके फिर जो जर्मनी थी उससे ट्रीटी कर ली। लोगों का मन नहीं था, जो उनकी पार्टी बोल्शेविक्स ही थे उन वो नहीं चाहते थे, उन अदर जो पॉलिटिकल पार्टी के लोग थे वो सभी नहीं चाहते थे, लेकिन उनके खिलाफ जाकर बोल्शेविक ने क्या किया, जर्मनी के साथ ट्रीटी कर ली। और फिर उन्होंने बोला कि अब उन, उन्होंने क्या किया, असेंबली को बर्खास्त कर दिया, क्योंकि वो इलेक्शन हार गए थे, उन्होंने असेंबली को बर्खास्त कर दिया कि अचानक से बनाई गई असेंबली थी और इसलिए क्या हुआ कि हमें वोट नहीं मिले, उन्होंने उस असेंबली को डिसमिस कर दिया। अब उन्होंने बोला कि उन्होंने देखा कि ऑल रशियन सोवियत कांग्रेस जो है वो ज़्यादा पावरफुल है, तो और सामने क्या है, सामने दिख रहा है कि और जो असेंबली का इलेक्शन होना है उसके लिए सिर्फ एक ही पार्टी जो है ऑल रशियन सोवियत कांग्रेस के लिए सिर्फ एक ही पार्टी जो है वो आके इलेक्शन लड़ सकती है, इसलिए उन्होंने आगे आकर इलेक्शन किए। फिर वहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो थे, बहुत सारे आर्टिस्ट थे, राइटर थे, वो सभी इनके फेवर में थे क्योंकि इन्होंने बहुत सारे चेंजेस लाए लेनिन या कह सकते हैं बोल्शेविक्स के द्वारा, जो कि अब कम्युनिस्ट पार्टी के नाम से आ गई थी, तो इन्होंने काफ़ी सारे चेंजेस लाए थे, तो इस वजह से बहुत सारे लोग इनके सपोर्ट में थे। लेकिन इनके द्वारा बहुत सारी चीज़ें थोपी जा रही थी लोगों पे, तो बहुत सारे जो यंग यंगस्टर्स थे वो इनके खिलाफ भी थे। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि उसका इफेक्ट क्या हुआ, अक्टूबर रेवोल्यूशन हुआ, उसका इफेक्ट क्या हुआ, सत्ता जो थी वो बोल्शेविक्स के हाथ में आ गई।
बोल्शेविक्स ने जो डिमांड की थी लोगों से, वो सारी डिमांड जो थी वो उन्होंने पूरी की, लेकिन उसी के साथ ही साथ वो अपनी तानाशाही भी थोप रहे थे, जिससे कि बहुत सारे लोगों का मन जो था वो उनसे उखड़ने लगा। People disillusioned with the party, बहुत सारे लोग जो थे उनका मोहभंग होने लगा पार्टी के साथ। तो ये हो गया। अब हमने तो ये हमने देख लिया कि किस तरह से अक्टूबर रेवोल्यूशन हुआ, फिर उसके क्या इफेक्ट्स हुए। चलिए बच्चों देखते हैं question number five. Question number five हमारा है, what were the main changes brought about by the Bolsheviks immediately after the October Revolution? After October Revolution immediately कौन से चेंजेस किए बोल्शेविक्स ने? तो कौन से किए? सबसे पहली चीज़ की बोल्शेविक्स जो थे वो प्राइवेट प्रॉपर्टी के अपोज थे, तो इसलिए उन्होंने क्या किया, जो प्राइवेट प्रॉपर्टीज थी जैसे बैंक वगैरह थे उन्हें नेशनलाइज्ड कर दिया। ठीक है, अब वो नेशनलाइज्ड हो गए, वो प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं रहे। फिर उसके बाद का चेंज हम क्या देखते हैं, उसके बाद उन्होंने जो लैंड थी वो क्या किया, लैंड को उन्होंने प्राइवेट प्रॉपर्टी की जगह सोशल प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दिया। अब बाकी लोगों का भी कब्जा उन लैंड्स पे हो गया जो पहले किसी पर्सन के पास रही होगी, किसी पीजेंट के पास, रिच पीजेंट के पास, तो उसके बाद जब डिक्लेयर कर दिया कि ये तो सोशल प्रॉपर्टी है, तो बाकी लोग भी आके उस पर अपना कब्जा करने लगे। इसके अलावा हम क्या देखते हैं, जो चेंजेस हुए उसमें इन्होंने सिटीज़ में जो बड़े घर थे उसे, जो इनका घर था उन्हें रहने लायक जो जगह थी, जितना पोर्शन था वो दे दिया, बाकी पोर्शन उन्होंने दूसरों के लिए खोल दिया कि वहाँ पर दूसरे लोग जो बेसहारा हैं, गरीब हैं, वो लोग वहाँ पर जाकर रह सकते हैं। ठीक है, इसके बाद हम क्या देखते हैं, अब ये क्या कर रहे हैं, चेंजेस जो है वो एक के बाद एक करते जा रहे हैं और इसी में टाइटल ऑफ ऑटोक्रेसी जो था उसे इन्होंने बैन कर दिया। ठीक है, जो लोग नोबेल ग्रुप से आते थे लोग, जो उनका टाइटल होता था उसे उन्होंने बैन कर दिया कि इन्हें प्रेफरेंस जैसे जो मिलती है वो सारी चीज़ें बैन कर दी जाए। और इन्होंने क्या किया फिर आगे आ, जो इनका बोल्शेविक पार्टी थी, बोल्शेविक पार्टी जो थी उसका नाम भी इन्होंने चेंज कर दिया। चेंज करके इन्होंने रखा नाम पार्टी का रशियन कम्युनिस्ट पार्टी। और इसी दौरान इन्होंने क्या किया, कंडक्ट किया पार्लियामेंट असेंबली के लिए इलेक्शन, जिसमें कि इनकी हार हुई। और इसके बाद इन्होंने क्या किया, यहाँ पर तो हार गए क्योंकि इन्हें मेजॉरिटी मिली नहीं, यहाँ पर हार गए। इसके बाद इन्होंने जर्मनी से हाथ मिला लिया, जो भी पॉलिटिकल एसोसिएट्स थे उनकी मर्जी के बिना इन्होंने क्या किया, जर्मनी से हाथ मिला लिया। ठीक है, फिर इसके बाद क्या हम देखते हैं कि जर्मनी से हाथ मिलाने के बाद फिर आगे जाकर इनकी पावर फिर से थोड़ी बढ़ती है, लेकिन एक टाइम के बाद लोग इन्हें नापसंद करने लगते हैं। तो चेंजेस हमने देख लिए क्या क्या हुए कि इन्होंने जो प्रॉपर्टी थी उसे नेशनलाइज्ड कर दिया। ठीक है, नेशनलाइज्ड कर दिया प्रॉपर्टीज को, लोगों की जो बाकी प्रॉपर्टी थी, प्राइवेट प्रॉपर्टी थी, उसे सोशल प्रॉपर्टी में चेंज कर दिया, घरों में औरों के रहने की जगह कर दी, यहाँ तक कि अपनी जो पार्टी थी उसका भी नाम चेंज कर दिया। उस तरह हम देखते हैं कि नाइनटीन सॉरी इस तरह हम देखते हैं कि जो अक्टूबर रेवोल्यूशन था उसके बाद कौन से चेंजेस हुए। चलिए बच्चों अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा है write a few lines to show what you know about. आपके सामने कुछ टॉपिक्स हैं, आपको बताना है, कुछ लाइंस में उन्हें लिखना है कि आप उनके बारे में क्या जानते हो। फर्स्ट है कुलक्स। कुलक्स की बात करें तो कुलक्स जो रिच पीजेंट थे रशिया के, उन्हें कुलक्स कहा गया। रशिया के रिच पीजेंट जो थे उन्हें कुलक्स कहा गया। 1927 टू 28 में रशिया में ग्रेन क्राइसिस हुई और उसी दौरान क्या हुआ कि जो स्टालिन थे उन्हें लगता था कि जो कुलक्स हैं यानी कि रिच पीजेंट हैं वो अपने ग्रेन जो है वो उसे स्टोर करके रखे हैं, जब बाद में उनके रेट बढ़ेंगे तो मुनाफा कमाने के लिए बाद में मतलब ज़्यादा प्रॉफिट मिले उसके लिए ये बाद में उसे सेल करेंगे। तो इसके लिए स्टालिन ने क्या किया कि एक, एक रेट फिक्स कर दिया, लेकिन, लेकिन क्या हुआ यहाँ पर रेट फिक्स कर दिया कि इससे ज़्यादा में कोई उसे बेच नहीं सकता है। लेकिन ये कुलक्स जो थे वो स्टोर करके ही रखे थे ग्रेन को। फिर इन्होंने अपने ऑफिसर्स को भेजा उनसे ग्रेन ज़बरदस्ती खरीदने को, ऐसा ही किया गया। और जो छोटे-छोटे हाँ, फर्म्स थे उन्हें इकट्ठा करके, मतलब छोटे-छोटे फर्म्स को एक साथ करके, अ, स्टालिन ने क्या किया कि उन्हें एक, अ, लार्ज फर्म का रूप दिया। तो यहाँ अगर हम देखें कुलक्स, कुलक्स कौन थे? रशियन पीजेंट थे, रिच रस-, रशियन पीजेंट, पीजेंट थे, और जो कि स्टोर करके अनाज को रख रहे थे कि जब जो ग्रेन क्राइसिस है उस टाइम में अनाज को स्टोर करके रख रहे थे कि जब रेट बढ़ेंगे तब वो उसे सेल करेंगे। फिर इसके बाद हम देखते हैं ड्यूमा। ड्यूमा की बारी आती है। ड्यूमा क्या था पहले हम ये जानेंगे। ड्यूमा जार के टाइम में 1905 में उसे इस्टेब्लिश किया गया था ड्यूमा को। और ड्यूमा की बात अगर करें तो वो इलेक्टिव, अ, कंसल्टिव, अ, पार्लियामेंट थी, जो कंसल्टिव पार्लियामेंट थी जो कि इलेक्ट की गई थी लोगों के द्वारा कि जार के जो भी काम है तो जार उनसे क्या करेगा, कंसल्ट करेंगे अपने कामों के लिए। लेकिन जार को किसी से कंसल्ट करना पसंद नहीं था। फर्स्ट ड्यूमा उन्होंने 75 डेज में, आ, डिसमिस कर दी। सेकेंड ड्यूमा उन्होंने 3 मंथ में डिसमिस कर दी। उसके बाद उन्होंने कई लॉज वगैरह चेंज किए क्योंकि उन्हें किसी से कंसल्ट नहीं करना था। थर्ड ड्यूमा में उन्होंने दो ड्यूमा उन्होंने भंग कर दी। जो थर्ड ड्यूमा थी, अ, बनी उसमें उन्होंने सारे कंजर्वेटिव लोगों को जगह दी। जो लिबरल्स थे या फिर जो रेवोल्यूशनरीज थे उन्हें जगह ना देके सिर्फ कंजर्वेटिव लोगों को उसमें जगह दी थर्ड ड्यूमा में। ठीक है, तो आपको ड्यूमा और कुलक्स जो है वो समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अगर देखें तो क्या है, वुमेन वर्कर्स बिटवीन 19 एंड 1930।
वुमेन वर्कर्स 19 एंड 1930 के बीच में क्या कंडीशन थी, तो अगर हम देखें तो रशिया का जो रेवोल्यूशन था उसमें वुमेन वर्कर जो थी वो पूरी तरह से उन्होंने भाग लिया था। वो क्या करती थी, वो फैक्ट्रीज में भी काम किया करती थी एंड फैमिली को भी देखा करती थी। और फैक्ट्रीज में वुमेन की कंडीशन जो थी वो अच्छी नहीं थी, क्योंकि वो काम तो वहाँ पर करती थी लेकिन आ, उन्हें जो आ, वो फैक्ट्री में काम तो करती थी लेकिन उन्हें जो अमाउंट दिया जाता था वो जो मेल वर्कर्स थे उनसे काफ़ी कम होता था। ठीक है, they were paid less wages and men women workers had to work in factories as well as take care of family and children. ठीक है, तो and he was and he was involved in all the affairs of the country. Next हम देखते हैं women workers between 1900 to 1930. 1900 to 1930 जो रशिया, रशिया का जो फ्यूचर बिल्डिंग थी उसमें, उसमें इन वुमेन का रोल जो था काफ़ी इम्पोर्टेंट था। ये क्या करती थी उस टाइम में, ये फैक्ट्रीज में भी काम करती क्योंकि बाकी लोग जो थे, जो पुरुष थे, मेल जो थे, वो रेवोल्यूशन में पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो उस टाइम में ये फैक्ट्रीज में भी काम किया करती थी और घर को, फैमिली को और बच्चों की भी केयर किया करती थी। लेकिन जो उन्हें उसके बदले में पेमेंट मिलती थी वो जो मेल वर्कर्स थे उनसे काफ़ी कम मिलती थी। और हम देखते हैं 1900 टू 1930 के दौरान में जो इन फैक्ट्रीज में काम करने वाली लेडीज़ थी, वुमेन जो थी, उनका, उनका क्या था परसेंटेज जो था वो काफ़ी बढ़ चुका था। 31% तक वुमेन फैक्ट्रीज में काम कर रही थी, लेकिन पेमेंट जो थी उन्हें काफ़ी कम मिला करती थी। ठीक है, जो भी कंट्री अफेयर्स थे उन सभी में ये पार्टिसिपेट किया करती थी। नेक्स्ट हम इनकी कंडीशन की बात अगर हम कहें तो बहुत अच्छी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि इन्होंने सब चीज़ों में पार्टिसिपेट किया। रशिया के फ्यूचर बिल्डिंग में इनका रोल काफ़ी अच्छा था, लेकिन फिर भी इन्हें जो वेटेज मिलना चाहिए था, प्रेफरेंस मिलना चाहिए था, वो इन्हें नहीं मिलती थी। और ऐसे ही अगर हम देखें फैक्ट्रीज में काम करने के भी बदले जो इन्हें पेमेंट मिलती थी वो भी अच्छी नहीं मिलती थी। नेक्स्ट हम देखते हैं द लिबरल्स. लिबरल्स की बात अगर करें तो लिबरल्स जो थे वो सभी को बराबर समझते थे, सभी रिलीजन्स को वो बराबर समझते थे। लेकिन, लेकिन अगर हम देखें they were against dynasty based government. Dynasty based government के वो अगेंस्ट थे, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के वो फेवर में थे। लेकिन इनका मानना था कि जो वोटिंग होती है, वोटिंग के लिए वो मानते थे कि जो रिच फैमिलीज़ हैं बस वही वोटिंग कर सकती हैं और उसके अलावा लेडीज़ जो हैं वो भी वोटिंग नहीं कर सकती, यानी कि पुअर एंड लेडीज़ जो हैं वो वोटिंग नहीं कर सकते हैं। He was in favour of protecting the rights of individual. जो भी लोगों के अधिकार थे, राइट्स थे, उसके ये फेवर में थे कि जिसके जो राइट्स हैं वो उन्हें मिलने चाहिए। He was in favour of, he was in favour of the an elected parliamentary government, but he was not a democrat. ठीक है, तो वो फेवर में किसके थे? पार्लियामेंट गवर्नमेंट। ठीक है, पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट के फेवर में वो तो वो चाहते थे इलेक्ट होके गवर्नमेंट आए, डेमो डायनेस्टिक गवर्नमेंट नहीं, वो चाहते थे इलेक्ट होके गवर्नमेंट आए, लेकिन पूरी तरह से डेमोक्रेट के वो फेवर में नहीं थे। इसी वजह से जो रिच, अ, लोग थे बस उन्हें ही वोटिंग का, अ, अधिकार मिलना चाहिए, राइट मिलना चाहिए, और जो पुअर एंड वुमेन हैं उन्हें वोटिंग का राइट नहीं मिलना चाहिए, इसके वो फेवर में थे। नेक्स्ट हम देखते हैं Stalin's collectivisation programme. Stalin's collectivisation programme अगर हम देखें तो 1927 टू 28 में हम देखते हैं कि क्या हुआ उस टाइम में, ग्रेन क्राइसिस हुई, सूखा पड़ गया, ग्रेन क्राइसिस हुई। इस टाइम में स्टालिन को लगा कि जो इसके कई रीजंस हैं, उ-, उन्होंने कुलक्स वाला रीज़न दिया कि लोग स्टोर करके रख रहे हैं इसकी वजह से। इसके अलावा स्टालिन का मानना था कि जो फर्म्स हैं वो छोटी-छोटी हैं, छोटी फर्म्स हैं, इस वजह से अनाज जो है वो अच्छा नहीं हो रहा है। तो इसलिए स्टालिन ने क्या किया कि फर्म को, छोटी-छोटी फर्म्स को मिलाकर लार्ज, लार्ज फर्म का रूप दे दिया कि लगा उन्हें कि इस तरह से जो खेती है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से की जा सकेगी। लेकिन रिजल्ट जो था इसके उल्टे आया कि इससे भी, अ, जो कंडीशन थी वो सुधरी नहीं बल्कि और बिगड़ गई। तो यहाँ पर अगर हम देखें Stalin's collectivisation programme began in nineteen twenty nine, nineteen twenty nine, nineteen twenty eight to twenty, uh, ten, nineteen twenty seven to twenty eight में ग्रेन क्राइसिस हुई। अब उस पर आगे प्रोसेस चल रहा था, चल रहा था, फिर आगे 29 में इन्होंने क्या आदेश दिया, अ, कौन सा प्रोग्राम चलाया, कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम चलाया, जिसमें कि जो छोटी फर्म्स हैं उन्हें इकट्ठा करके लार्ज फर्म का रूप दिया जाए, जिससे कि खेती अच्छे से हो और अनाज जो है वो ज़्यादा उप-, अ, उपजाया जा सके। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं next chapter and next solutions के साथ एट LearnoHub। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।